जय हिंद दोस्तों, चलिए दोस्तों बात करते हैं इस एक और क्वेश्चन के बारे में। Simple interest on rupees 500 for four year at a 6.25 percent per annum is equal to the simple interest 405 percent per annum certain period of time, then period of time is, यानी एग्जामिनर ने कहा कि वो 500 रुपीज़ को इंटरेस्ट यानी ब्याज पे देता है, साधारण ब्याज पे चार साल के लिए देता है, 6.25 परसेंट की रेट से देता है। कहता है उससे जो इंटरेस्ट मिलता है वो इंटरेस्ट 400 को 5 परसेंट पे कितने साल के लिए दे कि वो बराबर हो जाए, मतलब 400 का इंटरेस्ट और 500 का इंटरेस्ट जो बराबर हो जाए। तो इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए अगर आप थोड़ा सा अपना ब्रेन यूज़ करेंगे तो ये क्वेश्चन आपका ओरली हो जाएगा। कैसे देखिए, जब हम जब हम टाइम पीरियड निकालेंगे दोनों का इंटरेस्ट तो मेरे पास इक्विवेलेंट होगा। तो यहाँ पर देखिए ये मेरे पास कितना है आपका, ये हंड्रेड, ये फोर, ये डायरेक्ट इससे कट जाएगा। इसकी परसेंटेज से मैं इसकी परसेंटेज काट दूंगा, इसके फाइव से मैं इसको काट दूंगा, यानी कि मेरे पास जो सिक्स टू फाइव बाय में हंड्रेड और मैं इसको सॉल्व करूंगा तो मेरे पास कितना आएगा ट्वेंटी फाइव बाय में फोर, यानी कि सिक्स वन बाय में फोर, ये मेरे पास में टाइम पीरियड आ जाएगा, यानी कि option C six one by four year में वो इंटरेस्ट बराबर हो जाएगा। आइए एक बार इसको समझते हैं। देखिए ये मेरे पास पहला प्रिंसिपल है, ये रेट ऑफ इंटरेस्ट है आपका, ये टाइम पीरियड है, तो इससे मेरा ऐसा ही निकलता है, यानी कि अब मैं दोनों को कंपेयर करूंगा तो ये मेरे पास देखिए 500 था आपका, टाइम पीरियड कितना, टाइम पीरियड कितना दे रखा मुझे फोर ईयर, इंटरेस्ट कितना रखा था सिक्स टू फाइव बाय में कितना हो जाएगा आपका टेन थाउजेंड बराबर में ये मेरे पास कितना हो जाएगा आपका फोर हंड्रेड इंटू में rate of interest five percent, five by में हंड्रेड इंटू में टाइम पीरियड यानी टी, ठीक है। इस दो जीरो से मैं दो जीरो उड़ा दूंगा, ठीक है, इस फाइव से मैं ये फाइव उड़ाऊंगा और इस दो जीरो से मेरी दो जीरो उड़ जाएगी, इस फोर से मेरा ये फोर उड़ जाएगा, तो ये मेरे पास क्या आएगा सिक्स टू फाइव बाय में हंड्रेड is equal to में टी, तो ये कितना होगा पच्चीस चौके सौ और पच्चीस ट्वेंटी फाइव यानी कि सिक्स वन बाय में फोर ईयर, यानी टाइम पीरियड जो आएगा वो इस क्वेश्चन का यही आएगा six one by four year. I hope आप सभी को क्वेश्चन समझ में आया होगा। जय हिंद, जय भारत।